पुश्कर अर्जमेर तीर्थराज पुश्कर के भ्रमा मंदिर में अधेर शक्स ने धारदार हतिहार से संत महादेव पूरी पर जान लेवा हमला कर दिया। हमले में संत के हाथ में चोट आई है। हमले के बाद आरोपी हमलावर चिलाता रहा की राष्टपत्ती का अपमान क्यों किया। इस हमले का वीडियो भी वायल हुआ है। इस पर सवाल उठ रहे हैं जब किसी सी टीवी कैमरों का ओपरेटिंग रूम भी पुलिस सुरक्षा में रहता है। हमला करने से पहले आरोपी हमलावर अशोक ने पहले संत को बाएं हाथ से प्रसाद दिया और दूसरे हाथ से तलवार निकाल कर हमला कर दिया। हमलवार ने संत महादेव पूरी पर तीनवा किये। हमले के बाद संत महादेव पूरी ने किसी तरह गर्भग्र हमें गुसकर अपनी जान बचाई। संत के पीट वहाथ में चोटे आई हैं। हमलावर करीब दो मिनट तक भ्रमाजी की प्रतिमा के आगे हतियार लहराता रहा। दर्शनों के लिए आईश्रधालूओं को डरा कर भगाता रहा। इसी अफरात प्री में सथाई कर्मियों ने उसे दबोच लिया और पुलिस के ह पुलिस ने आरोपी पर प्रांड घा तक हमला करने का मुकदमा दर्जकर उसे गिरफतार किया है। हमलावर की पहचान सोजत निवासी अशोक में घवाल के रूप में हुई है। आरोपी हमलावर अशोक खुद को MBBS डॉक्टर बता रहा है। आसपास के लोगों ने बताया कि हमलावर दो दिन पूर्व भी मंदिर आया था। काफी देर तक मंदिर के बाहर बैठा सुरक्षा पर सवाल ब्रह्मा मंदिर आतंकियों के निशाने पर है। इसलिए यहां भारी सुरक्षा रहती है। मंदिर में निजी सुरक्षा गाड भी है। मेट्रल लिटेक्टर से उन्होंने गर्भग्रे की जगे सीड़ियों पर ही पूजा की थी। शरार्ती तत्वों ने अपमान की अफवाग फैला दी कि उन्हें गर्भग्रे में प्रवेश नहीं करने दिया।